तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब दोस्तों। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपके जितने भी डाउट्स थे PSL enrolment joining letter से रिलेटेड जितने भी डाउट्स थे आपके, वो सारे आज की वीडियो में हम क्लियर करेंगे। जितने भी आपने कमेंट करे थे वो सारे बाय हाईलाइटिंग योर कमेंट आपके सारे डाउट क्लियर करे जाएंगे यहाँ पर दोस्तों, ठीक है। और अगर इसके बावजूद भी किसी का कोई डाउट रह जाए तो नीचे इस वीडियो के कमेंट में आप जितने भी डाउट आपके हैं सारे भर दीजिए दोस्तों, नेक्स्ट उसमें फिर आपके डिस्कस करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन ये है, Enrollment लिस्ट की कट ऑफ कितनी बढ़ेगी, तो सबसे मेन क्वेश्चन ये है। तो इसका मैंने बहुत एनालिसिस करा है दोस्तों, अभी काफ़ी टाइम इसमें खर्च हुआ है मेरा, जो कि मैं आपको अब दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर दोस्तों Enrollment के बारे में पूरा मैं आपको बताने वाला हूँ, कैसे आपको भी समझ आना चाहिए कि किस तरीके से ये चलता है Enrollment वाला, PSL से Enrollment में कितने बच्चे निकाले जाएंगे या कितने बच्चों को लिया जा रहा है दोस्तों। तो आपके साथ भी ये पूरा शेयर करूंगा मैं, जिसको समझ आया काफ़ी अच्छी बात है, अपना फीडबैक ज़रूर देना समझ आया कि नहीं आया एंड में बिल्कुल वीडियो के, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम चलते हैं दो दो हज़ार उन्नीस से लेके जब PSL में उस समय दोस्तों बावन सौ साठ बच्चे लिए गए थे, ठीक है, दो दो हज़ार उन्नीस में, यानी कि आपके लास्ट सेकंड लास्ट इनटेक में आपके अब से। उसमें अगर हम फिट बात करें तो थे अड़तीस सौ सतासी, यानी कि थ्री एट एट सेवन बच्चे फिट हुए थे, जिसमें एक्स ग्रुप के जो फिट कैंडिडेट थे पच्चीस सौ पंद्रह थे और Y ग्रुप के थे तेरह सौ बहत्तर PSL में, ठीक है। और आप जानते हो कि इन ये जो फिट कैंडिडेट है इन्हें ही Enrollment इन्हीं का आता है दोस्तों, तो हम इन्हें ही लेके चले गए। अब यहाँ पर Enrollment आया था उस समय दोस्तों पैंतीस सौ बत्तीस बच्चों का, यानी कि आप देख सकते हो कि कम से कम तीन सौ पचपन बच्चे जो है बाहर निकाल दिए गए थे PSL से Enrollment में जाते जाते, ठीक है। जहाँ पर एक्स ग्रुप के जो बच्चे लिए गए Enrollment में पच्चीस सौ पंद्रह में से चौबीस सौ बीस, जिसमें से आप देख सकते हो कि करीबन सौ बच्चे, नाइन्टी फाइव के आसपास बच्चे एक्स ग्रुप में निकाले थे, ठीक है। एंड इसमें बात करें Y ग्रुप में तो करीबन दो सौ बच्चे के आसपास जो है आपका इसमें निकाला था Y ग्रुप में PSL टू Enrollment. वहीं अगर हम बात करें दूसरे इंटेक की एक दो हज़ार बीस की, तो इसमें आप देख सकते हो दोस्तों कि PSL में पाँच हज़ार नौ सौ तेरह बच्चे एक दो हज़ार बीस में लिए गए थे, जो कि आपके अनफिट फिट मिला के सब थे। पर हमने जब फिट निकाला तो इसमें निकले चार हज़ार तीन सौ एक बच्चे, जिसमें से एक्स ग्रुप के जो फिट कैंडिडेट थे वो थे सत्ताईस सौ बत्तीस एंड Y ग्रुप की बात करें तो पंद्रह सौ सिक्सटी नाइन, वन फाइव सिक्स नाइन, ठीक है, करीबन पंद्रह सौ सत्तर। और उसी के बाद अगर Enrollment की जब लिस्ट आई तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फिट कैंडिडेट जो थे तिरालीस सौ एक, इनमें से आठ सौ ग्यारह कैंडिडेट को निकाला गया था, करीबन आठ सौ कैंडिडेट को निकाल के आपकी Enrollment लिस्ट आई थी, जिसमें लिए गए थे चौंतीस सौ नब्बे बच्चे, ठीक है। एंड एक्स ग्रुप में आपके देख सकते हो उसमें थे चौबीस सौ चौबीस कैंडिडेट, जिसमें से आप देख सकते हो कि करीबन तीन सौ बच्चे आपके निकाले गए थे लास्ट इनटेक में आपके एक दो हज़ार बीस में एक्स ग्रुप में। वहीं अगर बात करें आपका Y ग्रुप का, तो Y ग्रुप में आप देख सकते हो कि करीबन हम मान के चलते हैं आपके पाँच सौ पूरे बच्चे यहाँ पर निकाले गए, ठीक है।
पाँच सौ, साढ़े चार सौ बच्चे आसपास आपके Y group में निकाले गए। तो Y group में यहाँ पर ज़्यादा निकाले गए, एक्स में तीन सौ निकाले गए थे। अब चलते हैं आपका इस बार के इंटेक से क्या डिफरेंस बैठता है। देखो इसका मैंने बता दिया आपको, दो दो हज़ार उन्नीस में निकाले गए थे कुछ तीन सौ, साढ़े तीन सौ बच्चे। यहाँ पर निकाले गए आपका P S L two enrolment में जाते जाते आठ सौ ग्यारह बच्चे निकाले गए दोस्तों। और एक्स ग्रुप के हमेशा ज़्यादा लिए गए Y group के कंपैरिजन में दोनों इंटेक में। अब इस बार का देखते हैं, I hope आपको समझ आया हो। तो देखिए दोस्तों, जिसका आपको इंतजार था, दो दो हज़ार बीस में, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर PSL में एक्स ग्रुप और Y group मिला के, सिर्फ एक्स और वाई की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, रैली वाले नहीं कर रहा हूँ दोस्तों। और उसमें भी अगर हम मिलाए तो हज़ार बच्चे और बैठ जाते हैं इसमें, ठीक है। तो एक्स और वाई मिला के सात हज़ार एक सौ तीस बच्चे इस बार लिए गए, जो कि अब तक के सबसे हाईएस्ट बच्चे यहाँ पर लिए गए दोस्तों आपके, क्योंकि कट ऑफ ज़रा से भी इंक्रीज़ नहीं करा गया है, जिसकी वजह से सात हज़ार एक सौ तीस बच्चे डायरेक्ट जो है PSL में बैठ चुके हैं। अब ये है अनफिट अनफिट मिला के, जिसमें एक्स ग्रुप में चार हज़ार तीन सौ बयासी और Y group में है दो हज़ार सात सौ अड़तालीस बच्चे दोस्तों। फिट की बात करें दोस्तों, जब हमने निकाला इसमें फिट अनफिट जितने भी आपके unfit plus absent U F A B S वाले थे, एबसेंटी थे, ठीक है, तो उसे मिला के जो फिट बच्चे रह गए अब सिर्फ उन सबको निकाल के पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे बच्चे। और अगर लास्ट इंटेक के कंपैरिजन में बात करें तो बहुत ज़्यादा बच्चे लास्ट इंटेक में, कुछ इकतालीस सौ के आसपास बच्चे, जैसे कि हमने अभी डिस्कस करा, इतने थे। तो आप देख सकते हो करीबन बारह सौ बच्चे इस बार ज़्यादा है फिट में, जो कि Enrollment के लिए अभी फाइट करेंगे। बारह सौ बच्चे लास्ट इंटेक के मुकाबले ज़्यादा है यहाँ पर दोस्तों, ठीक है। तो एक्स और Y group में भी काफ़ी ज़्यादा हो गई, जब ये ओवरऑल ज़्यादा है बारह सौ बच्चे, ठीक है। यहाँ पर Y group में इक्कीस सौ नौ है फिट कैंडिडेट और एक्स ग्रुप में तीन हज़ार दो सौ छियासी है। अब बात करते हैं Enrollment आपकी कितने जाने वाली है, कितनी जा सकती है, क्या नंबर बढ़ेगा, फटाफट कमेंट करके ज़रूर बताना अगर किसी को लगे अभी, ठीक है। जैसे कि मैं बता दूं दोस्तों, मेरे पास काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि PSL से Enrollment में इस बार नंबर नहीं इंक्रीज़ होने के चांस है, क्योंकि ये कह रहे हैं कि PSL में एक भी नंबर इंक्रीज़ नहीं हुआ, तो अगर करना होता तो पहले इंक्रीज़ कर देते, इसलिए Enrollment पे भी नहीं होगा। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, इतना ज़्यादा स्पेस भी अभी नहीं है Airforce के पास कि सात हज़ार आपके पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे बच्चों को डायरेक्ट ही Enrollment में आपका सबका नाम दे दे, ठीक है। तो ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि अब जैसे कि जानते हो आप कोरोना कोविड नाइन्टीन का केस चल रहा है, ये भी नहीं है कि आपको भाई थोड़ा पास पास भी रख ले, कैसे भी रख ले, क्योंकि स्पेस अभी ज़्यादा चाहिए दोस्तों हर चीज़ में, ठीक है। और ये तो कैंडिडेट बहुत ज़्यादा है अब तक के मुकाबले, ठीक है, तो इसमें निकलना तो पक्का है दोस्तों। तो मैं बता देता हूँ कितने नंबर आपके बढ़ सकते हैं अप्रॉक्स मेरे हिसाब से, जिसको समझ आए धन्यवाद यार, ठीक है, और अपना फीडबैक ज़रूर देना, जिसको ना समझ आए तो कोई बात नहीं अपना, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पाँच हज़ार तीन सौ पचानवे बच्चे हैं, और लास्ट इंटेक में लिए थे इकतालीस सौ के आसपास फिट बच्चे थे, जिसमें से आठ सौ ग्यारह बच्चे निकाल दिए गए थे। और इसमें इस बार आप देख सकते हो बारह सौ के आसपास बच्चे ज़्यादा है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों यहाँ पर जो है आपका कम से कम ग्यारह सौ कैंडिडेट आपके निकल सकते हैं, चांसेस है, ठीक है। इससे कम भी हो सकते हैं, नौ सौ, आठ सौ, आठ सौ जब लास्ट बार निकले थे तो उससे ज़्यादा ही निकलेंगे मेरे हिसाब से तो, ठीक है, क्योंकि इस बार ज़्यादा कैंडिडेट लिए जो ज़्यादा ही कैंडिडेट बाहर हो गए। तो ग्यारह सौ का मेरा एजम्पशन है कि यहाँ निकल सकते हैं। और अगर ग्यारह सौ को हम देखा जाए फाइव थ्री नाइन फाइव यानी कि फाइव चौवन सौ के आसपास ये है फिट कैंडिडेट यहाँ पर इस बार की लिस्ट में, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अगर इसमें से ग्यारह सौ भी हम निकाल दें तो ये बैठते हैं दोस्तों तिरालीस सौ कैंडिडेट, और तिरालीस सौ कैंडिडेट फिर भी बहुत ज़्यादा एक किस्मत वाले हो गए आप लोग जो इस बार सेलेक्ट हुए, अगर तिरालीस सौ कैंडिडेट भी आपके Enrollment में आ जाए, ठीक है। तिरालीस सौ कैंडिडेट का मतलब है जो लास्ट इंटेक से अगर हम कंपैरिजन करें एक दो हज़ार बीस से, तो एक दो हज़ार बीस में जो फिट कैंडिडेट थे वो इकतालीस सौ के आसपास थे। तो आप देख सकते हो जितने एक दो हज़ार बीस में इकतालीस सौ कैंडिडेट फिट थे, ये सिर्फ PSL के है। और इसके बाद आप जानते हो आठ सौ कैंडिडेट कुछ निकाले थे Enrollment के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर इकतालीस सौ जितने फिट कैंडिडेट आपके PSL में थे उतने आपके Enrollment में तिरालीस सौ जा रहे हैं, फिर भी बहुत ज़्यादा है। तो मैं कहता हूँ बहुत ही नसीब वाले हो दोस्तों आप लोग, अगर इतने कैंडिडेट भी ये ले ले इस बार। और जैसे आप जानते हो कोरोना महामारी है, फिर भी जगह के हिसाब से अगर इतने कैंडिडेट अगर ले ले तो बहुत बड़ी बात है, ठीक है। वहीं अगर एक्स ग्रुप में बात करें हम, तो एक्स ग्रुप के जैसे कि आप लोग जानते हो वैकेंसी हमेशा ज़्यादा होती है Y ग्रुप के मुकाबले। और एस पर अगर हम देखा जाए तो एक्स ग्रुप में मेरे हिसाब से अट्ठाईस सौ के आसपास कैंडिडेट यहाँ पर ले सकते हैं, और Y ग्रुप के आसपास अगर हम लेके चले तो पंद्रह सौ कैंडिडेट के आसपास, बहुत ज़्यादा है। जैसे कि आप देख सकते हो, अगर जैसे मैंने आपको दिखाया है वीडियो को पीछे करके आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा कैंडिडेट ले रहा है इस बार एक्स और Y ग्रुप में अगर मान के चले हम, ठीक है। यानी कि आप देख सकते हो डिफरेंस की, मैं कह सकता हूँ यहाँ पर दोस्तों अगर आपकी रैंक अनफिट एब्सेंट हटा के अट्ठाईस सौ के नीचे या Y ग्रुप में पंद्रह सौ के नीचे आ रही है तो डेफिनेटली आपके चांसेस है कि आप Enrollment में इस बार खड़े उतर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कितने नंबर इंक्रीज़ हो सकते हैं इतनी रैंक के लिए बढ़ने के लिए, ठीक है, Enrollment में इतना आने के लिए। तो यहाँ पर मैं बता दूँ, पहले हम डिफरेंस देख लेते हैं दोस्तों फिट से लेके और Enrollment का कितना बैठ रहा है दोस्तों। यहाँ पर जो इनका गैप बैठ रहा है बत्तीस सौ छियासी में और अट्ठाईस सौ में, तो अप्रॉक्स चार सौ कैंडिडेट का डिफरेंस बैठ रहा है, ठीक है। तो चार सौ कैंडिडेट यहाँ पर बाहर हो सकते हैं एक्स ग्रुप में, और Y ग्रुप का अगर हम बात करें एक्स ग्रुप में बाहर हो सकते हैं पर फिट कैंडिडेट वाली लिस्ट में मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो याद रखना जब भी आप अपनी रैंक कैलकुलेट करें तो अनफिट एब्सेंट हटा के कैलकुलेट करना, तब आपकी कितनी आ रही है फिट कैंडिडेट में, ठीक है, तब आप इसमें हिसाब लगाना दोस्तों। और Y ग्रुप की बात करें तो आप देख सकते हो इक्कीस सौ नौ आपके फिट कैंडिडेट है आपके PSL में, और पंद्रह सौ कैंडिडेट मेरा एजम्पशन है कि Enrollment में ले सकता है, यानी कि छः सौ कैंडिडेट यहाँ पर बाहर निकल सकते हैं। और आप चार सौ अगर छः सौ की बात करें ओवरऑल हज़ार, अगर आपका एक नंबर इंक्रीज़ हो जाए एक्स ग्रुप में और एक नंबर Y ग्रुप में आपका इंक्रीज़ हो जाए, ठीक है। तो एक नंबर का मतलब आप साफ साफ इतना आप लोग समझ सकते हो कि अगर एक नंबर बढ़ेगा तो डेफिनेटली 400 से 500 कैंडिडेट ईजिली बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। वहीं अगर Y ग्रुप में एक नंबर बढ़ेगा वही सेम 400, 500, 600, 100 प्लस माइनस चलता है दोस्तों, ठीक है। तो वहीं एक्स और वाई में यानी कि मेरे हिसाब से जो है वन प्लस हो सकता है, ठीक है। तो ये चांसेस है इस बार के कि वन प्लस नंबर बढ़ सकता है या जीरो पॉइंट समथिंग में भी जा सकता है, पर इससे ज़्यादा मुश्किल है जाना इस बार। फिर भी उसके बावजूद भी आपके बहुत ज़्यादा कैंडिडेट इस बार ले सकता है Airforce को, कि इस बार ज़्यादा बहुत सेलेक्ट करे दोस्तों। आई होप आप सबके डाउट क्लियर हुए हो गए, ठीक है दोस्तों। अब चलते हैं जितने भी आपने क्यू एन ए क्वेश्चन पूछे थे उन सब के कमेंट पढ़ के उनके आंसर देने का जवाब देते हैं अब। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर पवन राव का, भाई शायद अब की बार सबका होगा क्योंकि ना कोई आउट किया है और ना ही कट ऑफ इंक्रीज़ हुई, और जब उन्होंने PSL में ही आउट नहीं किए तो Enrollment में तो होने के चांसेस ही नहीं है, ये तो कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। बिल्कुल देखो मैं जैसे कि कह रहा था काफ़ी लोग ऐसा एजम्पशन कर रहे हैं कि भाई अगर PSL में नहीं बढ़ा तो Enrollment में भी नहीं बढ़ेगा, और आप जानते हो अगर नहीं बढ़ा तो कम से कम पचपन सौ साढ़े पाँच हज़ार बच्चे एक बारी में कोरोना जैसी महामारी में मुश्किल से मेरे हिसाब से इतनी जगह नहीं हो सकती कि साढ़े पाँच हज़ार बच्चे कोरोना जैसी महामारी में आपको एक साथ ले लिए जाए, ठीक है। तो डेफिनेटली निकलेंगे तो है ही दोस्तों, इस बार काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट जो कि इन्होंने लिए हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको समझा दिया है सब कुछ, plus one plus one increase होगा मेरे हिसाब से, जो कि ये फिर भी बहुत ज़्यादा बच्चे इस बार ले सकता है Airforce. जैसे कि मेरा एजम्पशन है कि साढ़े चार हज़ार तीन सौ बच्चे ले सकता है, तो बहुत इस बार या तो वैकेंसी बहुत ज़्यादा हुई हो किसी वजह से, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, आशा करता हूँ ये डाउट ऊपर ही क्लियर हो गया होगा। देखिए यहाँ पर है बिट्टू कुमार का क्वेश्चन, Joining Letter कब आने स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि मैंने आपको बता दिया है। Joining Letter जो है आपके Enrollment लिस्ट से पहले, यानी कि हम मान के चल सकते हैं कि 22 से 25 जून के बाद आपके Joining Letter आने स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि ये तीन क्वेश्चन है, छतरपाल सिंह और रंजीत कुमार का भी था इनमें। अब अंकेश मिश्रा का क्वेश्चन है, रेलीज एंट्री का क्या मतलब है और अलग अलग ट्रेड में नाम है तो इसका क्या मतलब है। तो देखो रेली एंट्री ये है कि जो आपकी ये स्टेट वाइज होती है, ठीक है। रेली एंट्री क्या है, ये ऑल इंडिया बेस पे नहीं है, इसकी वैकेंसी अलग आती है, जैसे कि आप देख सकते हो उसमें नोटिफिकेशन में Airforce में दिखाता है, ठीक है। अलग अलग स्टेट में, जैसे लाइक छत्तीसगढ़ में आती है या साउथ ओडिशा वगैरह में, गुजरात में, ठीक है, तो कई जगह आती है रेली एंट्री। तो ये रेली जो इसके ट्रेड है ये चार टाइप के होते हैं, एजुकेशनल इंस्ट्रक्टर के होते हैं, मेडिकल असिस्टेंट के होते हैं, ठीक है। एक होता है आपका इंडियन Airforce सिक्योरिटी का, एक होता है आपका Autotech and Indian airforce police का। तो ये अलग होता है, ये Y ग्रुप के ट्रेड है जनरली, जो कि ये रैली में स्पेशल सेपरेट से अलग इन्हें लिया जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये रैली एंट्री के ये ट्रेड है और इसमें अलग अलग है, जैसे आप जानते हो इंडियन Airforce सिक्योरिटी है तो उसमें ये सब नाम से पता चल जाएगा आपको, सिक्योरिटी का अलग काम है। ऑटो टेक वाले हो गए जो टेक्निकल से रिलेटेड हो गए आपका Y ग्रुप में ही, ठीक है। एजुकेशनल इंस्ट्रक्टर की बात करें जो ट्रेनिंग वगैरह करवाते हैं इन फ्यूचर, जब इनकी ट्रेनिंग वगैरह कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है, जो नए कैडेट है उनको संभालना, मेडिकल असिस्टेंट की बात करें, जैसा कि आपका Y group में मेडिकल हो रहा था अभी, या एक्स और Y group में जो आपके मेडिकल चलते हैं, जो उसमें डॉक्टर लेते हैं आपके इनिशियली, तो वैसे ये सब मेडिकल असिस्टेंट में आ जाते हैं। तो यही सब आपके इसमें ट्रेड आते हैं रिलीज़ वाले में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आशा करता हूँ इनका क्लियर हुआ होगा। अब एक कैलाश प्रजापत का क्वेश्चन, बहुत ही सीरियस क्वेश्चन है ये वाला। देखिए आप देख सकते हैं भाई, मुझे 30 जनवरी जोधपुर में, जोधपुर एमएच में फिट किया गया था, लेकिन PSL में अनफिट शो हो रहा है। रैंक है इनकी 223 रैंक है, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल सिलेक्ट थे अगर इनका फिट किया जाता है इन्हें, पर ये कह रहे हैं कि इन्हें फिट करा गया था लेकिन PSL में इन्हें अनफिट शो कर रहा है। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आ, आप हेल्पलाइन नंबर, आप वेबसाइट खोलिए airman selection dot C D S C dot in, वहाँ पर आपको हेल्पलाइन नंबर है, उसे ट्राई करते रहिए यार, आपकी उसका सवाल है तो जॉब का, ठीक है। अगर ऐसा है आपको फिट करा जाएगा या कुछ मिस्टेक हो गई होगी, ठीक है, उनसे बात करिए और बात करने के बाद अगर जैसे कि आपको कुछ पता चले तो ज़रूर हमें बताना, ठीक है। जितनी मदद हमसे होगी हम करने की कोशिश करेंगे। देखिए नेक्स्ट बात करते हैं रावल सिंह का। इसमें इनका मेरी रैंक 3585 है एक्स ग्रुप में और एबसेंट हटाकर 2720 है, ठीक है। मार्क्स इनके चौंतीस पॉइंट टू फाइव, और मैंने बता दिया है ऊपर जिनके 2800 के अंडर एबसेंट अनफिट हटाकर रैंक आ रही है 2800 के अंदर, तो वो डेफिनेटली उनके चांसेस है कि वो Enrollment में नाम आ सकता है। तो मेरे हिसाब से इनका नाम Enrollment में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, इनका क्वेश्चन है कोटा क्लास और ये 3441 एक्स में रैंक है, प्लीज़ कुछ बता सकते हैं इस बारे में। तो 3441 का मतलब अगर मैं मान के चलूँ इनकी, आ, ये इनकी नॉर्मल रैंक है, तो अनफिट एबसेंट हटा के अगर अप्रॉक्स हम लेके चले तो कम से कम ऐसे बैठेगा कि 900 से 1000 कैंडिडेट भी आउट कर दे तो इनकी आएगी कुछ 2400 के अंडर या 2500 के आसपास, ठीक है। और इतने कैंडिडेट डेफिनेटली हो गए अगर आप सर्च मारोगे उसमें तो। और ये है 2800 के अंडर आ रही है अनफिट एबसेंट हटाकर, तो डेफिनेटली इनके भी हाई चांसेस है कि इनका सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो इनका जब ऊपर वाले का मैंने बता दिया आप लोगों को जिनकी रैंक 3585 इनका हो रहा है, तो ये तो 3441 रैंक है, डेफिनेटली इनका हो सकता है। बात करते हैं मोहित जोशी का है, इन Y group रैंक है चौबीस चौदह सौ सतासी, but after removing unfit and absent my rank will be ग्यारह सौ सिक्सटी सेवन, ठीक है। तो डेफिनेटली आपका सिलेक्शन तो पक्का है, बिल्कुल इसमें कोई दिक्कत नहीं हो सकती, ठीक है, जहाँ तक मेरी चांसेस है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बता दिया है कि अंडर पंद्रह सौ में जिसकी आ रही है एबसेंट अनफिट हटा के, तो डेफिनेटली उसका सिलेक्शन होने के हाई चांसेस है। बात करते हैं इसमें पंद्रह सौ चौदह सौ के अंदर जिसका भी आ रहा है तो डेफिनेटली हो जाएगा। Arvind Kumar sir, unfit in absentia unfit ABS को हटाकर पच्चीस सौ सेवेंटी नाइन है, क्या सेफ है, प्लीज़ रिप्लाई। और जैसे कि मैंने आपको बता दिया है ये भी सेफ है डेफिनेटली। 2800 रैंक का मैंने वहाँ पर अपना टारगेट रखा है कि इतने आपके कैंडिडेट आ सकते हैं अंडर Enrollment में एबसेंट अनफिट हटा के, तो इनकी है पच्चीस सौ सेवेंटी नाइन, तो डेफिनेटली ये भी आ सकते हैं। बात करते हैं शशांक सिंह का, 2700 रैंक है, अनफिट लेके, ठीक है, सत्ताईस सौ रैंक तक Joining Letter अनफिट लेके, तो डेफिनेटली इनका अगर अनफिट को इंक्लूड करके भी देखें तो सत्ताईस सौ रैंक आ रही है फिर भी, तो ये तो बहुत कम जाएगी अगर अनफिट एबसेंट हटा दी तो करीबन अंडर टू थाउजेंड या टू थाउजेंड के आसपास, ठीक है, तो डेफिनेटली इनका तो कंफर्म है सिलेक्शन। चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। मेरी रैंक ग्यारह सौ सत्तानवे है, इलेवन हंड्रेड नाइन्टी सेवन है Y group में after removing the unfit and absent, ठीक है, सिलेक्शन हो सकता है क्या सर? तो ठीक है, दीपक जांगरा का क्वेश्चन है, इनकी एबसेंट और अनफिट आके ग्यारह सौ सत्तानवे रैंक है। तो मेरे हिसाब से अगर जैसे कि मैं आपको बता दिया, सब कुछ समझा रखा है, पंद्रह सौ चौदह सौ कैंडिडेट की अगर अंडर एबसेंट अनफिट हटा के आपकी रैंक आ रही है तो डेफिनेटली चांसेस यार सिलेक्शन होने के, क्योंकि इतने ज़्यादा कैंडिडेट इस बार लिए हैं इन्होंने, ठीक है। और जैसे कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि Enrollment बढ़ेगा ही नहीं, अगर सारे ही ले ले तो वो तो और अच्छी बात है दोस्तों। बात करते हैं इसमें सनी राज का क्वेश्चन है एक और, Y group P S L rank बारह सौ अड़तालीस, क्या मैं सेफ हूँ? तो Y group में ये इनकी जो रैंक बता रही है शायद मुझे लग रहा है बिल्कुल इंक्लूड एबसेंट और आपके अनफिट वगैरह को उसमें डाल के ये बारह सौ अड़तालीस है, तो ये तो हंड्रेड परसेंट सेफ है अगर इनकी ये रैंक है, ठीक है, तो इसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इनका कहना है सर मेरी रैंक चौबीस सौ तिरानवे है, क्या चांस है? तो चौबीस सौ तिरानवे रैंक है और जैसे कि ये बोल रहे हैं, जहाँ तक मुझे लगता है ये अनफिट और एबसेंट को उसमें मिलाकर चौबीस सौ तिरानवे है, तो ये तो डेफिनेटली हो जाएंगे। जैसे कि मैं आपको बताया फिट अनफिट एबसेंट को हटाकर जिसकी अट्ठाईस सौ के अंडर आ रही है तो उसका सिलेक्शन के चांसेस हाई है, ठीक है। तो इनका तो बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगी, चौबीस सौ अगर अनफिट एबसेंट को हटाए तो देखा जाएगा ये जाएगा सोलह सौ सत्रह के सोलह सौ सत्रह सौ अट्ठारह सौ के आसपास तक ये जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है, तो डेफिनेटली हो जाएगा इनका। अक्षय कुमार की बात करें, ओहो इनका रैंक है चार हज़ार पचपन इन एक्स ग्रुप, तो इनका थोड़ा चांसेस मुझे लगता है थोड़ा कम हो सकते हैं। चार हज़ार पचपन को अगर हम मैं इसमें हज़ार कैंडिडेट भी अगर माइनस कर दूँ तो तीन हज़ार कुछ आ रहे हैं दोस्तों, और मेरे हिसाब से जो मेरा एजम्पशन है अट्ठाईस सौ के अंडर आप लेके चल सकते हैं, ठीक है, पर इनके तीन हज़ार है तो थोड़े चांसेस इनके कम हैं, ठीक है, जैसे कि आप लोग समझते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं शुभम मिश्रा का, सर मेरी रैंक सैंतीस सौ पिचासी अनफिट हटाकर मेरी रैंक छब्बीस सौ चौहत्तर हो रही है, मेरा होगा Enrollment में, ठीक है। तो इनकी कितनी हो रही है, इनकी अनफिट एबसेंट हटाकर इनकी छब्बीस सौ चौहत्तर हो रही है, तो ये अट्ठाईस सौ के अंडर आ रहे हैं, तो डेफिनेटली इनका सिलेक्शन होने के चांसेस है। अभी ये रेस में है दोस्तों, ठीक है। मैं ये कंफर्म नहीं कह सकता दोस्तों कि अट्ठाईस सौ जैसे कि मेरा एजम्पशन है ये, बाकी तो Airforce जाने उन्हें कितने लेने हैं, ठीक है। अब ज़्यादा निकालता है या बिल्कुल नहीं निकालता, बिल्कुल ना निकाले तो आ, सभी के लिए अच्छा है, मैं यही चाहता हूँ यार कोई भी ना निकले, ठीक है। फिर भी अट्ठाईस सौ और अगर Y group का जैसे मैंने कहा आपको चौदह सौ के आसपास, पंद्रह सौ के आसपास जैसे कि मैंने आपको कहा है, ठीक है, पंद्रह सौ के अंडर जिसका भी आ रहा है, तो ये है कि हाँ वो रेस में है Enrollment की, वो एकदम हिम्मत नहीं हार सकता और चांसेस है उसके। तो इनकी चौबीस सौ अड़तालीस है, तो ये भी बिल्कुल रेस में अट्ठाईस सौ के अंडर है, तो डेफिनेटली अभी है, लड़ सकते हैं अभी ये।
इनका बात करते हैं दीपक एस मरिहाल की, इनका है अब ये है रैली वाला क्वेश्चन, 532 रैंक है। Autotech and Indian airforce police में अनफिट एंड एब्सेंट हटा के 389 है। तो मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, Autotech and Indian airforce rally में जो आपका थे कैंडिडेट, टोटल 906 कैंडिडेट लिए गए थे, जिसमें से 683 कैंडिडेट जो है फिट है। तो हम देखते हैं फिट कैंडिडेट में, और इनकी रैंक है 532 रैंक है, ठीक है। अनफिट एंड एब्सेंट को हटा के इनकी है 389, तो यानी कि इनकी 683 में से 389 रैंक है। तो करीबन आप देख सकते हो कि 300 बच्चों का डिफरेंस इनके बीच में आ रहा है, तो जो कि बिल्कुल डेफिनेटली सेफ है ये, तो इन्हें कोई नहीं रोक सकता, बिल्कुल डेफिनेटली आप सेफ हो इसमें, ठीक है। वहीं बात करते हैं हम शुभम नंदा का क्वेश्चन है, सर मेरा रैली Y group ऑटोटेक में मेडिकल अनफिट को हटा के 683 से मेरा 542, क्या मैं ज्वाइनिंग आएगा? ठीक है, तो जैसे कि मैंने आपको बता दिया है ऑटोटेक में जो फिट कैंडिडेट है 906 में से 683 है, ठीक है, और इनकी रैंक आ रही है अनफिट को हटा के वो है 542। तो हाँ थोड़ा चांसेस है, पर हाँ मेरे हिसाब से आप बॉर्डर पे हो सकते हो, ठीक है, पर यह है वो रेस में हो डेफिनेटली, क्योंकि मेरे हिसाब से अगर 683 हम लेके चले तो इसमें कुछ 500 के आसपास बच्चे इसमें लिए जा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो डेफिनेटली अभी आप रेस में हो। तो सर रैली में ऑटोटेक रैली में PSL में 819 रैंक है, ठीक है। तो रे ऑटोटेक रैली में मैं जैसे कि आपको पता है टोटल 906 कैंडिडेट इन्होंने पूरा इन्फॉर्मेशन दी है इसमें, और उसमें इनकी 819 रैंक है इनकी, और एब्सेंट अनफिट जो है उसमें हटा के अगर ये देखा है 683, जैसे कि मैंने आपको बताया फिट कैंडिडेट है उसमें, ठीक है, तो इसे निकाल के इनकी 613 आ रही है। तो दोस्तों इनका थोड़ा मैं यार मैं बता दूं तो चांसेस थोड़े मेरे हिसाब से यार थोड़े लेस चांसेस है, पर देखते हैं अभी हिम्मत मत हारना, क्योंकि यहाँ पर मैं चाहता हूँ यार गलत हो जाऊँ, सबका सिलेक्शन होना चाहिए, ठीक है, मेरी बात सही ना हो, पर मेरे हिसाब से थोड़ा लेस चांसेस यहाँ पर आप लोगों के है इसमें अभी। तो चलो हिम्मत ना आ रही है, अभी Enrollment आनी बाकी है, मैं तो सिर्फ एक एजम्पशन अपना लगा रहा हूँ। आशा करता हूँ दोस्तों सबको समझ आया होगा जो जो मैंने बताया। फिर भी इसका किसी के बावजूद कोई डाउट रह जाए या किसी का इस वीडियो से लेके कोई डाउट रह जाए तो कमेंट में ज़रूर अपना फीडबैक देना, ठीक है। जिसे समझ आए अच्छी बात है, जिन्हें नहीं आए थोड़ा वेट करिए, सब कुछ खुलेगा तो आइए, ठीक है दोस्तों। तो अपना जितने भी आपके डाउट्स वगैरह है अपने कमेंट करिए, आपके नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे बाकी के डाउट्स एंड कुछ और किसी टॉपिक पे वीडियो बनानी है तो वो भी आप मुझे डेफिनेटली बताइए। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपके लिए लेकर आएंगे आप कुछ अच्छा अच्छा, इसलिए बने रहना चैनल के साथ दोस्तों। और वीडियो को शेयर कर देना जिस भी ग्रुप में आप हो, फेसबुक के किसी ग्रुप में हो, Airforce Navy के या किसी भी उसमें, तो दोस्तों ज़रूर शेयर करा करो वीडियो, ठीक है। तो धन्यवाद दोस्तों, आपके सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।